Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। NTA ने नीट एग्जाम के लिए सेवन पेजेस की एक advisory जारी की है। इसमें NTA के द्वारा इंस्ट्रक्शंस, गाइडलाइंस और ऑर्डर्स दिए गए हैं। आप इस advisory को N T A NEET dot nic dot in की वेबसाइट से डाउनलोड करके रीड कर सकते हैं। वैसे इसके main main points easy language में मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। तो इसमें हम देखते हैं तो इसमें सबसे पहला पॉइंट यह है allocation of candidate at exam centre. Candidate को सोशल डिस्टेंसिंग नॉर्म्स के अनुसार स्पेस मेंटेन करना होगा। सिटिंग प्लान इस तरीके से होगा कि एक स्टूडेंट से दूसरे स्टूडेंट के बीच में सेफ डिस्टेंस मेंटेन हो सके। इसके बाद में इसमें जो नेक्स्ट पॉइंट दिया गया है वो यह है changes in candidate admit card. Point ये है इस बार admit card में कोविड नाइन्टीन के रिलेटेड सोशल डिस्टेंसिंग और अन्य निर्देश दिए गए हैं। कैंडिडेट को एग्जाम सेंटर पर रिपोर्ट करने के लिए एक टाइम स्लॉट दिया गया है। एग्जाम रूम में कौन-कौन से आइटम परमिटेड हैं ये admit card पर लिखा गया है। सेंटर लोकेशन का हाइपर लिंक दिया गया है। इस लिंक पर चेक करके आप एग्जाम सेंटर की डिटेल्स पता कर सकते हैं और उस पर पहुंच सकते हैं। अगर कोई विकलांग है और उसने स्क्राइब अवेल, अवेल किया है तो कैंडिडेट और स्क्राइब दोनों को मास्क पहनना होगा। इसके बाद में इसमें नेक्स्ट पॉइंट जो दिया गया है वो दिया गया है training of staff on social distancing. इसमें आगे लिखा है 12 सितंबर को सिटी कोऑर्डिनेटर्स द्वारा ब्रीफ करने के बाद सेंटर सुपरिटेंडेंट स्टाफ के साथ एक मीटिंग कंडक्ट करेंगे जिसमें इन बातों पर फोकस करने के लिए कहा जाएगा। Social distancing norms, exam conduct के लिए जारी गाइडलाइंस का पालन करना और एसओपी का पालन करना सेफ्टी प्रिकॉशन के लिए। इसके बाद में इसमें जो नेक्स्ट पॉइंट दिया गया है वो दिया गया है इन्वेंट्री मैनेजमेंट। प्रत्येक एग्जाम सेंटर पर ये चीज़ें फॉलो होंगी। इसमें सबसे पहला पॉइंट लिखा है स्टाफ और कैंडिडेट के लिए मास्क और हैंड ग्लोव्स प्रोवाइड किए जाएंगे। हैंड सैनिटाइजर एग्जाम हॉल में एंट्री से पहले अवेलेबल होगा। Spray bottles, sodium hypochlorite exam centre पर स्प्रे के लिए अवेलेबल होंगे।
लिक्विड हैंड वॉश या सोप वॉशरूम में अवेलेबल होगा। थर्मोगन्स, स्टूडेंट और स्टाफ का टेम्परेचर थर्मोगन से चेक करने के लिए थर्मोगन्स अवेलेबल होगी हर एग्जाम सेंटर पर। इसके बाद एडिशनल notice बोर्ड अवेलेबल होगा। कैंडिडेट और स्टाफ के लिए वाटर मैनेजमेंट होगा। स्टूडेंट ट्रांसपेरेंट वाटर बोतल भी अपने घर से ला सकते हैं, वो भी अलाउ है उनको। एंट्रेंस गेट के बाहर स्टूडेंट को लाइन में खड़े रहने के लिए मार्क किया हुआ होगा। एग्जाम सेंटर को सैनिटाइज करना होगा। अभी इसमें नेक्स्ट पॉइंट लिखा है स्टार्ट ए डे, यानी एग्जाम स्टार्ट होने से पहले पूरे exam centre, floor, walls, doors, gates पर स्प्रे मशीन से स्प्रे करना होगा। स्टाफ वेरिफिकेशन के बाद फ्रेश मास्क और ग्लोव्स यूज करने हैं। Desk, entry gate, rooms, registration desk, candidate area, table, chair सभी सैनिटाइज किए जाएंगे। वॉशरूम और ट्रेस बिन क्लीन होंगे। अभी नेक्स्ट पॉइंट है at end of the day, exam खत्म होने के बाद यूज किए हुए मास्क और ग्लोव्स एग्जाम हॉल के बाहर पेडल पुश कवर्ड बिन में डालना है। इन सभी मास्क और ग्लोव्स को हेल्थ अथॉरिटी द्वारा इशूड की गई गाइडलाइन के अनुसार डिस्पोज करना होगा। Staff verification and self declaration, सभी स्टाफ को उसमें ये लिखा हुआ है कि सभी स्टाफ मास्क और ग्लोव्स पहनेंगे और उन्हें सेल्फ डिक्लेरेशन देना होगा और थर्मोगन से टेम्परेचर चेक करवाना होगा। नेक्स्ट में लिखा है crowd management outside the exam centre, social distancing follow करनी है। लाइन में खड़े रहने के लिए फ्लोर पर मार्क्स किए जाएंगे। टाइम स्लॉट पर कैंडिडेट को कॉल करने के लिए लाउड हेलर का प्रयोग किया जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है managing candidate after entry into the centre, कि किस किस प्रकार से सेंटर पर इंटर होने के बाद मैनेज किया जाएगा। तो इसमें सबसे पहला पॉइंट है कैंडिडेट एडमिट कार्ड में मेंशन टाइम स्लॉट के अनुसार बैच में रिपोर्ट करेंगे जो 11 बजे से स्टार्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट है इसमें रजिस्ट्रेशन रूम में थर्मल गन से बॉडी टेम्परेचर रिकॉर्ड किया जाएगा। यदि टेम्परेचर 99.4 से कम है तो उसे डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन और फ्रिस्किंग के लिए भेजा जाएगा। अगर ज़्यादा है तो उसको एग्जाम के लिए आइसोलेशन रूम यानी सेपरेट रूम में भेजा जाएगा। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन व फ्रिस्किंग में 15-20 मिनट का समय लगता है। अगर इसमें टेम्परेचर नॉर्मल हो जाता है तो ठीक है, नहीं तो उसको अकेले में एग्जाम देना होगा। इसमें नेक्स्ट पॉइंट यह है कि कैंडिडेट को एडमिट कार्ड, इसके बाद वैलिड गवर्नमेंट आईडी प्रूफ दिखाने होंगे। अगर कोई कैंडिडेट विकलांग है तो उसको विकलांग सर्टिफिकेट दिखाना होगा। अगर उसने सब सॉरी स्क्राइब अवेल किया है तो उसको अंडरटेकिंग देना होगा। इसमें नेक्स्ट पॉइंट है वेरिफिकेशन के बाद सीट अलोकेशन चार्ट में सीट चेक करके एग्जामिनर आपको रूम नंबर बताएगा, एग्जाम हॉल का रूम नंबर बता देगा कौन से एग्जाम हॉल में आपकी सीटिंग है, तो वहाँ पर आपको बैठ जाना है। इसके बाद रजिस्ट्रेशन रूम के बाहर खड़ा जो एग्जामिनर है वो इंश्योर करेगा कि फर्स्ट बैच में टेन स्टूडेंट अंदर आएंगे और फिर फर्स्ट वाले पांच निकल जाने के बाद नेक्स्ट पांच फिर इंटर करेंगे। तो इस प्रकार से ज़्यादा भीड़ ना हो ये इंश्योर किया जाएगा जो एग्जाम हॉल के बाहर एग्जामिनर खड़ा है, सॉरी रजिस्ट्रेशन रूम के बाहर एग्जामिनर खड़ा है। इसके बाद में इसमें नेक्स्ट पॉइंट है entry of candidate as per time slot given in admit card. भीड़ से बचने के लिए एग्जाम सेंटर में प्रवेश टाइम स्लॉट के अनुसार दिया जाएगा जो एडमिट कार्ड पर लिखा होगा। गेट पर जो सिक्योरिटी गार्ड होगा वो मास्क और ग्लोव्स लगाए हुए होगा। इसमें नेक्स्ट पॉइंट है कि कैंडिडेट का कैंडिडेट का पंद्रह गर्ल्स और पंद्रह बॉयज़ के बैच में दो अलग अलग रजिस्ट्रेशन रूम के बाहर थर्मल स्कैनिंग होगी। उसके बाद उनका रूम में डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा, ये रूम के अंदर ही होगा। यहाँ पर एडमिट कार्ड और आईडी प्रूफ चेक होगा और एग्जामिनर द्वारा आपको रूम नंबर अलॉट किया जाएगा, यानी रूम नंबर बता दिया जाएगा। एग्जाम के दौरान फिजिकल तौर पर किसी भी कैंडिडेट का डॉक्यूमेंट टच नहीं किया जाएगा। अब इसमें नेक्स्ट पॉइंट है use of thermoguns. Entry point पर सभी कैंडिडेट और स्टाफ का फीवर चेक किया जाएगा। अगर टेम्परेचर 99.4 से ज़्यादा है तो कोविड नाइन्टीन या फिर उसको कोविड नाइन्टीन के लक्षण हैं तो उसको सेपरेट रूम में एग्जाम लिया जाएगा उसका।
इसके बाद आगे लिखा है इसमें कोविड नाइन्टीन की लोकल हेल्पलाइन नंबर हैं वो सेंटर पर लिखे होंगे, ज़रूरत पड़ने पर उसका प्रयोग किया जा सकता है। इसमें आगे लिखा है सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करने के लिए लगातार अनाउंसमेंट एग्जाम सेंटर द्वारा किए जाएंगे। अभी इसमें नेक्स्ट जो पॉइंट है वो लिखा है items permitted into the examination room oblique hall for candidates, यानी कि कैंडिडेट मास्क ले जा सकते हैं चेहरे पर पहन के, हाथों में पहन के ग्लोव्स ले जा सकते हैं। इसके बाद अपना पर्सनल ट्रांसपेरेंट वाटर बॉटल ले जा सकते हैं और इसमें हैंड सैनिटाइज ले जाना होगा उनको। और एग्ज़ाम रिलेटेड जो डॉक्यूमेंट्स हैं, एडमिट कार्ड है, आईडी प्रूफ है, वो लेके जाना है। इसके अलावा अन्य कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं लेके जाना है। ये एडमिट कार्ड पर भी लिखा है कि कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको परमिट हैं और कौन से डॉक्यूमेंट्स परमिट नहीं हैं, उसी के अनुसार आपको डॉक्यूमेंट्स लेकर के जाना है। अभी इसमें आगे लिखा है कैंडिडेट फ्रिस्किंग। आगे इसमें लिखा है कि बॉडी पार्ट्स चेक नहीं होंगे, बिना फिजिकल कांटेक्ट के मेटल डिटेक्टर से द्वारा चेक किया जाएगा। ब्लूटूथ व वाईफाई की भी चेकिंग एग्जाम हॉल में होगी। जामर और सीसीटीवी एग्जाम सेंटर पर लगे होंगे जो NTA ने अपने गाइडलाइन में जारी किए हैं। इसके बाद आगे लिखा है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए तीन फीट की टेबल रजिस्ट्रेशन रूम में रखी जाएगी। और इसके बाद में आगे जो पॉइंट लिखा है during examination control oblique measures, इसमें लिखा है कैंडिडेट को ऑथेंटिकेट किया जाएगा, सभी रूम में वीडियोग्राफी होगी। इसके बाद अटेंडेंस सीट पर कैंडिडेट के सिग्नेचर उसकी टेबल पर ही लिए जाएंगे, थंब इम्प्रेशन नहीं लिया जाएगा। अगर एग्जामिनर किसी स्टूडेंट की कोई प्रॉब्लम सॉल्व करता है तो उसको पहले अपने बिना हैंड ग्लोव्स उतारे अपने हैंड्स को सैनिटाइज करना होगा। तो ये इसमें कंडीशन दी गई है। वॉशरूम से बाहर निकलने से पहले हैंड वॉश करना होगा, पीने के पानी की व्यवस्था करनी होगी, पर्सनल वाटर बोतल जो कैंडिडेट द्वारा लाई गई है उसको अलाउ करना है। इसके बाद में आगे नेक्स्ट पॉइंट इसमें जो लिखा है वो लिखा है पोस्ट एग्जामिनेशन कंट्रोल्स। इसमें आगे लिखा है कैंडिडेट को एग्जाम खत्म होने के बाद एक के बाद एक बार आना है, यानी कि एक साथ नहीं आना है। मास्क और ग्लोव्स पेडल पुल्स कवर्ड बिन जो एग्जाम हॉल के बाहर होगी उसमें डालना है। भीड़ नहीं करना है, एक डिस्टेंस मेंटेन करके रखना है। सभी एग्जामिनर्स द्वारा रिकॉर्ड मेंटेन करना होगा। तो दोस्तों ये थी advisory जो NTA ने जारी की है, इसके मेन मेन पॉइंट सिंपल भाषा में मैंने आपको समझा दिए हैं। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मेरे को कमेंट्स लिख सकते हैं। नए वीडियो में नई अपडेट के साथ में मैं फिर आपसे मिलूंगा। तब तक के लिए जय हिंद।